सिर्फ पंद्रह दिन की मलाई से मैंने इतना ढेर सारा घी निकाल के तैयार किया है। तो जब इतना ढेर सारा पंद्रह दिन की malai se ghee निकल सकता है तो मार्केट से महंगे घी लाने की क्या ही ज़रूरत है। केमिकल भी उसमें यूज़ होता है, ये घर में आप बनाएंगे बिल्कुल फ्रेश निकलेगा। तो इतना ढेर सारा ये कैसे निकला है, बिल्कुल भी मलाई आपकी वेस्ट नहीं होगी। सब कुछ टिप एंड ट्रिक इस वीडियो में बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा। तो अस्सलाम वालेकुम, मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त शिरीन। तो देखिए मेरे पास पंद्रह दिन की मलाई हो गई थी, कंटेनर मेरा छोटा था इसलिए थोड़ा सा मतलब गिरने लगी थी, इसलिए मैंने प्लेट लगा के रख दिया था। तो इसको निकालने के बाद रूम टेम्परेचर पे यानी किचन में ही मैंने ऐसे ही पाँच छः घंटे के लिए पहले छोड़ दिया था। जब ये थोड़ा रूम टेम्परेचर में आ गई थी तब मैं अब इसकी मलाई यानी घी निकालने जा रही हूँ। तो देखिए ये बस इतनी ही मलाई है, आप देख पा रहे होंगे। अभी जब मैं इसका मक्खन निकालूंगी तब आप देखिएगा ये कितना ढेर सारा हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने क्या किया है, सबसे पहले मलाई को हम मिक्सर के अंदर डालेंगे और बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, मिक्सर थोड़ा बड़ा ही लेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, वरना क्या है पानी पूरा बाहर आने लगता है। अब यहाँ पे मैंने ख़ास इसके लिए थोड़ी बर्फ़ जमा रखी थी, अब इसमें मैं पानी डाल दूँगी। यहाँ पे ना हमें ठंडे पानी की ज़रूरत होगी, बिल्कुल चिल्ड वाटर जो होता है ना उस तरीके का पानी हमें चाहिए। तो हम इस बर्फ़ से ही पहले पानी बना लेंगे, बर्फ़ का भी हम यूज़ करेंगे, आगे मैं आपको बताऊँगी। तो देखिए पानी हमारा बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है, तो इसको मैं अब इस मलाई के अंदर डाल दूँगी यानी मिक्सर के अंदर, और इसको ना अब चला लूँगी। तो देखिए ये मैंने अच्छे से चला लिया था मिक्सर को, और ये अब आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल मक्खन अलग हो गया है और पानी इसका बिल्कुल अलग हो गया है। इस पानी को भी आप यूज़ कर सकते हैं, यानी कि ये मठा की शक्ल में हो जाता है, तो इसकी अगर कढ़ी वगैरह बन-, बनानी है ना आपको तो उसके लिए आप लोग यूज़ कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए ये जो बर्फ़ थी ना उसी में मैं अब इस मक्खन को सारे को डालती चली जाऊँगी। तो कंटेनर मेरा छोटा पड़ गया था तो मैंने एक बड़े से कंटेनर में क्या किया, पानी भी डाल दिया, बर्फ़ भी डाल दिया और जितना भी मक्खन था ना सब मैंने उसमें इसके अंदर डाल दिया था इस बड़े से बोल में। अब क्या है, इसको इस तरीके से अभी धुल भी गया, अच्छे से साफ़ भी हो गया मक्खन। तो इस तरीके से अब मैं निकाल के आप ये देखिए कितना सॉफ्ट, कितना स्मूथ और कितना साफ़ सुथरा ये लग रहा है। तो अब इस तरीके से हम पानी में से निकालते जाएंगे और एक भगोने के अंदर मैं डाल रही हूँ इसको, जिसमें हमें घी बनाना है ना उसी में मैं सब डालती चली जाऊँगी। तो अभी आप ये देखिए कि ये कितना अच्छे से जब ठंडा हो जाता है ना तो ये बिल्कुल आराम से हाथ पे चिपकता भी नहीं है, कुछ भी नहीं होता है, ये खुद एक बॉल की शेप में बनना स्टार्ट हो जाता है। तो सारे को ही मैं इस तरीके से निकाल लूँगी। आप चाहें तो इस तरीके से मक्खन भी अगर यूज़ करना है ना तो इसमें इसको फ्रीज़ कर लीजिएगा और उसके बाद इसको मक्खन की श-, शक्ल में भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मुझे आज घी चाहिए था तो मैं आज घी ही निकालूंगी इसका।
और आपको सब दिखाऊंगी कि इतने थोड़े से मक्खन, देखिए थोड़ा सा ये मेरे मलाई थी और इसमें कितना ढेर सारा ये मक्खन तैयार हुआ है, क्योंकि मैंने इसको बिल्कुल ठंडे पानी में ग्राइंड किया था, यानी मिक्सर में डाल के उसको चलाया था और फिर बर्फ़ के ही पानी में मैंने इसको रखा है। तो ये आपको मैं कंटेनर भी दिखा रही हूँ कितने छोटे से में मलाई थी और इतना ढेर सारा मक्खन तैयार हुआ है। तो यहाँ पे अब मैं क्या करूँगी, गैस के ऊपर इसको रख दूँगी। यहाँ पे ध्यान ये रखना है कि जिस कंटेनर में हमें घी बनाना है ना, वो कंटेनर हमें थोड़ा बड़ा लेना है। तो देखिए दो तीन मिनट के बाद ही ये इस तरीके से मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। फ्लेम को अभी हम हाई ही रखेंगे और हाई फ्लेम पे ही मैं इसको चलाते हुए पकाऊंगी। तो ये बिल्कुल दूध की शक्ल में हो जाएगा। पूरा जब अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तो ये बिल्कुल दूध की शक्ल में बन जाएगा। तो ये देखिए इस तरीके से ऊपर ऊपर आप देख पा रहे होंगे कि वाइट वाइट झाग आ रहा है। जैसे जैसे हम इसको पकाएंगे ये झाग पूरा ख़त्म होता चला जाएगा। मैं आपको आगे दिखाती हूँ। ये देखिए झाग ना ये बिल्कुल ख़त्म होता जा रहा है, अब थोड़ा सा ही बचा है। तो ये भी जब पूरा अच्छे से ख़त्म हो जाएगा तब हमारा घी निकलना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये देखिए घी हमारा निकलना स्टार्ट हो गया है। अब इस स्टेज पे क्या करना है, किचन आपको छोड़ के बिल्कुल नहीं जाना, यानी इस घी के पास से आपको बिल्कुल नहीं हटना है, क्योंकि इसका जो नीचे झाई हम लोग बोलते हैं, आप लोग पता नहीं क्या बोलते होंगे, तो इसकी यानी खुरचन झाई जो होती है ना, वो जलने ना पाए। यहाँ पे मैंने अच्छे से फ्लेवर के लिए ना, और घी हमारा ज़्यादा दिन तक फ्रेश रहे इसके लिए मैंने दो लौंग भी डाली है। इससे क्या है, घी में खुशबू भी अच्छी आ जाती है और घी बहुत ज़्यादा दिन तक बिल्कुल फ्रेश रहता है, ख़राब नहीं होता है। तो ये देखिए अब मैं यहाँ पे खड़े होकर के ही इसको चलाते हुए पका रही थी। तो ये हल्का हल्का ब्राउन हो रहा है। बाज़ लोग ना इसी स्टेज पे क्या करते हैं, फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं। अभी नहीं करना है वरना घी में से ना बहुत जल्दी स्मेल आने लगेगी। थोड़ा सा इसको हम और गोल्डन ब्राउन करेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। तो बस इतने पे ही देखिए मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। इतना गोल्डन ब्राउन करके ही आपको फ्लेम को ऑफ़ करना है। इससे ज़्यादा डार्क आप कर देंगे क्योंकि घी हमारा गर्म होता है, ये बाद में भी धीरे धीरे पकता रहता है, तो फिर क्या है ये खुरचन यानी झाई जो है ना ये बिल्कुल जल जाएगी और घी में से भी क्या है जली जली स्मेल आएगी। तो इतने पे ही मैंने देखिए फ्लेम ऑफ कर दिया, ये अभी भी पक रहा है। मैं आपको यहाँ पे दिखा भी देती हूँ कि ये ठंडा होने के बाद कैसा है। देखिए ये इतना ब्राउन हो गया है। तो ये बिल्कुल मैंने ठंडा नहीं किया है क्योंकि एकदम जब ठंडा करके ना घी छानो तो क्या है घी थोड़ा कम हो जाता है, तो हल्का हल्का कुनकुना रहेगा ना तभी हम इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने कांच की एक बॉटल ले ली है, बर्नी ले ली है और ये बिल्कुल सूखी होनी चाहिए। तो इसी के अंदर मैं घी निकालूंगी। आप स्टील के कंटेनर में भी इसको निकाल सकते हैं, लेकिन प्लास्टिक में नहीं निकालिएगा क्योंकि घी जो है अभी बिल्कुल थोड़ा कुनकुना ही है तो प्लास्टिक पिघल जाएगी। तो माशाल्लाह आप लोग भी बोल दीजिए, देखिए माशाल्लाह से वन के जी का ये कंटेनर है, ऑलमोस्ट तीन पाव से भी ज़्यादा का ही ये घी निकल के तैयार हुआ है। तो जैसा मैंने आपको बताया ना, इस तरीके से अगर आप घी निकालेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप लोगों का भी घी कभी भी कम नहीं होगा।
थोड़ी सी मलाई में ज़्यादा से ज़्यादा घी निकल के तैयार होगा। तो मार्केट में इतना महंगा घी मिलता है और केमिकल वगैरह भी यूज़ करते हैं और जल्दी पता नहीं कैसे स्मेल भी आ जाती है। तो बस मार्केट से अब लाना बंद कर दीजिए, घर में ही थोड़ी थोड़ी मलाई निकाल करके उससे इस तरीके का घी बनाइए। तो इसको मैं फ्रीज़र में रखूँगी, आपको बाद में दिखाती हूँ कि फ्रीज़र से निकालने के बाद भी कैसी इसकी शक्ल और सूरत बन गई है। तो यहाँ पे देखिए इसकी जो खुरचन यानी झाई है ना, इसको भी मैं खाती हूँ, मुझे बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पे देखिए थोड़ी सी शक्कर इसके अंदर मैं डाल देती हूँ, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगती है। आप लोग रोटी वगैरह से भी इसको खा सकते हैं। मैं रोटी से तो नहीं खाती हूँ, मैं इसको ऐसे ही स्पून से ही खा के ख़त्म कर देती हूँ। तो देखिए उतनी मलाई में इतनी थोड़ी सी ही झाई निकली है। तो अब जो है पाँच छः घंटे हो गए थे, मैंने फ्रीज़र में ही घी रख दिया था। अब ये जम गया है, मैं इसको दिखाती हूँ। एकदम बिल्कुल वाइट प्योर मस्के के जैसा ये घी बन के तैयार हुआ है। घर से ही आप निकालिए, बाहर से बिल्कुल लाना बंद कर दीजिए। आप इसकी देख रहे होंगे, इसकी मतलब प्योरनेस आपको खुद दिखाई दे रही होगी कि ये कितना प्योर लग रहा है। तो इसको मैं आपको खोल के भी दिखा देती हूँ। माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा बना था। तो अब आप लोग भी घर में ही बनाइएगा। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब भी कर दें और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अभी के लिए इजाज़त दे दीजिए, अपना ख्याल रखिए, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह।